Hello everyone, welcome to the student channel. इस video में हम बात करेंगे Assistant loco pilot के बारे में। इससे पहले हम लोग एनटीपीसी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं। अभी उन लोगों का मेडिकल चल रहा है, तो उस पर हम इसमें बात नहीं करेंगे। अब बात करेंगे हम Assistant loco pilot को, क्योंकि इससे रिलेटेड वीडियो बहुत दिन हो गए हैं, इस पर वीडियो नहीं बन रहे थे। तो हम इसका शुरुआत करते हैं, एकदम बेसिक से शुरुआत करना चाहते हैं, क्योंकि इसमें बहुत से लोगों के डाउट आ रहे हैं और अब ALP की वैकेंसी फ्यूचर में आने वाली है, तो इसको लेकर के बहुत सारे मैसेजेज और कमेंट सेक्शन में कमेंट भी पूछे जा रहे हैं। तो मैं सोच रहा हूँ कि अब ALP की जो सीरीज़ है उसको कंटिन्यू किया जाए और उसमें जो भी डाउट्स रहते हैं लोगों को हर एक टॉपिक से रिलेटेड, तो उस पर वीडियोस बनाया जाए। तो इस सीरीज़ में ये पहला वीडियो मैं बहुत बेसिक से शुरू करना चाहता हूँ, क्योंकि ये जॉब बहुत से लोग करना चाहते हैं। तो सबसे पहली बात है कि ALP Assistant loco pilot ये होते क्या हैं। Indian Railway में ट्रेन को ड्राइव करने का काम होता है लोको पायलट का। हर एक इंजन में दो लोग होते हैं, एक लोको पायलट और एक Assistant loco pilot. तो इस पोस्ट में सबसे बेसिक जो पोस्ट है वो है Assistant loco pilot का। 1900 पे ग्रेड पे ये वैकेंसी होती है, अभी तक तो चलती आ रही है। और आईटीआई इसमें मिनिमम क्राइटेरिया है टेन प्लस आईटीआई, तो उस पर हम थोड़ा सा बाद में बात करेंगे। तो 1900 ग्रेड पे से इसकी शुरुआत होती है, उसके बाद से लोको पायलट गुड्स बनते हैं, उसके बाद से लोको पायलट पैसेंजर बनते हैं, मेल बनते हैं, चीफ लोको इंस्पेक्टर बनते हैं और इसी तरह से आगे फर्दर आपका प्रमोशन होता जाता है। तो इस जॉब में जो सबसे निचला पायदान है वो है Assistant loco pilot का। अब इस जॉब में क्या एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं, क्योंकि जब आप इसका फॉर्म फिल करने जा रहे हैं तो इसके बारे में आपको पूरा पता होना चाहिए। अभी तक मैंने बहुत से चैनल देखे, उसमें इस, इस बारे में ज़्यादा बातें नहीं की गई हैं और हर कोचिंग इंस्टीट्यूट के जो वीडियोज़ मैं देखता हूँ इस जॉब के बारे में, तो सब लोग इसकी प्रिपरेशन के बारे में और इस तरह की चीज़ें बारे में बताते हैं। लेकिन मैं इसमें आपको एकदम बहुत आसान भाषा में इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज बताना चाहता हूं, क्योंकि मेरा जो भी एक्सपीरियंस है उसके आधार पर मैंने अभी तक जो अनुभव किया है और जो लोको पायलट हैं उनके अनुभवों को जाना है, तो उसके आधार पर मैं इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज से शुरू करूंगा, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा बड़ा है और आपको जानना भी चाहिए, क्योंकि इस जॉब में आप घुसना चाहते हैं तो इसके क्या क्या कमियाँ हैं, क्या क्या इसके फ़ायदे हैं, ये आपको जानना ज़रूरी है। अब देखिए, इसमें सबसे पहला जो एडवांटेज है इस जॉब को लेकर के, वो सबसे मेन चीज़ यही है कि इसकी सैलरी। इसमें क्या है कि जो गुड्स गार्ड होते हैं या loco pilot, assistant loco pilot होते हैं, उसमें किलोमीटर अलाउंस मिलने से ही इसकी सैलरी 1900 पे ग्रेड के जो कैंडिडेट हैं अलग जॉब में या फिर Railway के ही अलग पोस्ट में 1900 पे ग्रेड पे हैं, उनसे ज़्यादा हो जाती है, नियर अबाउट डेढ़ गुना या दो गुना के आसपास में पहुंच जाती है। तो इसमें सबसे पहला एडवांटेज है और जनरली जितने भी स्टूडेंट इसमें प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इसके बारे में जानते होंगे, क्योंकि वो पहली बार ये वीडियो देख नहीं रहे हैं। तो इससे पहले सभी लोगों ने अलग अलग चैनल पर वीडियो देखे होंगे, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो बेनिफिट अगर बताया गया है वो सैलरी को लेकर के बताया गया है। सैलरी से रिलेटेड अलग वीडियो है, वो टॉपिक अलग भी बात करेंगे।
अब इसमें एडवांटेज क्या है? पहला एडवांटेज इसमें क्या है, इसमें कोई भी आपका ड्यूटी शेड्यूल नहीं होता है। जब भी आप यहाँ इस जॉब में ज्वाइन करेंगे तो कोई भी आपको ड्यूटी शेड्यूल नहीं दिया जाएगा। कभी भी आपको दो घंटे पहले प्रायर आपको कॉल करके बुलाया जाएगा। अगर आप हेडक्वार्टर में रेस्ट अप हो गए हैं, आपका जो रेस्ट टाइम है वो कंप्लीट हो गया है, तो आपको कभी भी बुलाया जा सकता है कि दो घंटे बाद आपको आना है। कभी-कभी ये एक घंटे भी हो जाता है, क्योंकि गाड़ी अगर आ गई है, अगर एकदम इमरजेंसी है तो आपको एक घंटे में भी बुलाया जा सकता है। अगर कोई आ, मतलब आपातकाल की स्थिति आ गई है तो आपको एट वंस या फिर तुरंत भी बुलाया जा सकता है। तो आपको हेडक्वार्टर में अवेलेबल रहना है, या तो अगर छुट कहीं जाना है तो आपको छुट्टी ले लेना पड़ेगा। और दुनिया में कोई भी अगर जॉब है, अगर वो शेड्यूल्ड जॉब नहीं है, या फिर रात का भी फिक्स जॉब हो या फिर दिन का भी फिक्स जॉब हो, अगर ऐसे रूटीन वाइज चलता रहे तो भी उसको शेड्यूल्ड जॉब में ही कहेंगे। लेकिन अगर किसी जॉब का शेड्यूल फिक्स नहीं है तो वो उस जॉब का सबसे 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 बड़ा डिसएडवांटेज है। और जिस जॉब का ड्यूटी शेड्यूल फिक्स्ड नहीं होता है उसमें क्या-क्या और चीज़ें डिसएडवांटेज जुड़ जाती हैं, वो मैं इसका सब डिसएडवांटेज मैं बता दे रहा हूँ कि कभी भी आपका फिक्स्ड रेस्ट टाइम नहीं आपको मिल पाता है। जैसे कि अभी आप क्या है, ट्रेन चला के कभी भी आ रहे हैं, हो सकता है दिन के 12 बजे आप अपने घर पहुंच रहे हैं और रात के आप 12 बजे या 1 बजे के आसपास में जगे हुए हैं, तो जाहिर सी बात है जब अपने घर जाएंगे तो 12 बजे खाना नहाने के बाद आप तुरंत सोने ही चले जाएंगे। इवन कोई भी मतलब पैसेंजर होता है, वो यात्रा करके आता है 10 घंटे 12 घंटे, तो जनरली अपने घर जाता है तो वो तो वो पहले रेस्ट ही करता है। सोचिए वो ट्रेन में भी सो के ही आ रहा है, इसके बावजूद भी वो घर में जाने के बाद खाना खाने के बाद वो रेस्ट ही कर रहा है। तो हम लोग जो इस जॉब में या फिर असिस्टेंट लोको पायलट या फिर लोको पायलट में हैं, वो तो रात भर जगते हैं, वो फ्रंट पे रहते हैं इंजन में और उन्हें जगना ज़रूरी है, वो ड्यूटी करके आ रहे हैं तो उन्हें रेस्ट करना कितना ज़रूरी है। अब देखिए आपका कोई रेस्ट टाइम फिक्स नहीं होता है, कभी आपको रात में भी सोना पड़ सकता है, दिन में भी सोना पड़ सकता है। जब भी आप अपने हेडक्वार्टर में आते हैं आपको सोना ही है, क्योंकि आप सोएंगे नहीं, रात भर ड्यूटी करके आए हैं तो आपके हेल्थ पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा। दूसरा इसका सब डिसएडवांटेज है, कोई भी फिक्स टाइम नहीं है कि खाना खाने का या फिर लंच करने का, ब्रेकफास्ट करने का, खाना खाने का, लंच में हो गया, डिनर का, कोई भी एक फिक्स्ड टाइम नहीं है। आपको हो सकता है लंच टाइम चल रहा है, आप ट्रेन में हो, लंच आप कर रहे हैं, आप तीन बजे शाम को, या फिर सुबह का खाना आप खा के नहीं जा पा रहे हैं, सुबह छः बजे कॉल आ गई है, आप उस समय कुछ भी नहीं खा पा रहे हैं या फिर हल्का नाश्ता कर पा रहे हैं, या फिर डिनर का टाइम है तो उस समय आप डिनर नहीं कर पा रहे हैं, रात के बारह बजे डिनर कर रहे हैं, दस बजे या फिर सात बजे ही खा ले रहे हैं, क्योंकि अगर आपकी मान लीजिए कॉल आ जाती है कि आपको आठ बजे जाना है तो वो उस टाइम ऐसा रहता है कि आप टिफ़िन भी पैक नहीं करना कोशिश करते हैं, आप सोचते हैं तो खा के ही चलते हैं, कभी सात बजे खा रहे हैं, कभी दस बजे खा रहे हैं, तो कोई भी आपका फिक्स्ड टाइम नहीं है डिनर, लंच या फिर ब्रेकफास्ट करने का, और इससे भी आपके बॉडी पे बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। अब दूसरे एडवांटेज की बात कर लेते हैं। दूसरा एडवांटेज क्या है इसमें, उसका भी नाम सैलरी ही है। अब इसमें यहाँ पे फिर दूसरे डिसएडवांटेज की तरफ आते हैं, हाई वर्क प्रेशर।
हाई या हैवी जो भी आप कहना चाहते हैं, मतलब आपके जॉब का वर्क प्रेशर जो है, काम का प्रेशर इतना ज़्यादा है इसमें आजकल कि आप मतलब वियर ही नहीं कर पाएंगे। इतनी ज़्यादा ट्रेनें चल रही हैं, इतना हेक्टिक शेड्यूल हो गया है। आप अपने अपने हेडक्वार्टर पे आते हैं, दस घंटे या पाँच छः घंटे, दो घंटे तो तुरंत आपको नहाने खाने इस तरह में बीत जाता है। फिर आप खाने के बाद थोड़ा सा मान लीजिए अगर आप टीवी देखना चाहें, कुछ भी करना चाहते हैं, मोबाइल ही चलाना चाहते हैं, सोते सोते आपका जो है तीन चार घंटे बीत जाते हैं। जैसे ही आप छः सात घंटे आठ घंटे की नींद लेके पूरी करते हैं तो आपके बारह घंटे ग्यारह घंटे आपके कंप्लीट हो जाते हैं और सोलह घंटे पर आपकी ड्यूटी लग जाती है। जनरली कभी-कभी ये तीस घंटे भी हो जाते हैं और कभी-कभी सोलह घंटे पूरे होने पे भी ड्यूटी लग जाती है। तो आप अभी सो के उठे क्या, अभी ड्यूटी करके आए हैं, फिर सोना है, फिर सोने के उठने के बाद तुरंत आपका फिर से जो है सोलह घंटे बाद ड्यूटी लग जा रही है। इसका बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है आपके बॉडी को लेकर के, और मैक्सिमम लोग इस तरह के शेड्यूल में अगर जॉब करते हैं तो डेफिनेटली कुछ सालों बाद वो जो है अपनी बॉडी में मतलब कोई ना कोई बीमारी का शिकार हो ही जाएंगे। तो हाई वर्क प्रेशर इसमें बहुत ज़्यादा रहता है, मेंटल प्रेशर भी बहुत ज़्यादा रहता है, और थोड़ा सा सिक्योरिटी से रिलेटेड ये जॉब है तो होना भी चाहिए। इतना मतलब मेंटल प्रेशर तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि इतने लोगों का पैसेंजर्स हैं, और या फिर फ्रेट हो गया, या फिर किसी भी चीज़ का हो गया, या फिर सामने कोई यात्री है, या फिर कोई भी वाहन या गलती से आ जाता है इस तरह का, तो आपको मतलब उसमें अलर्ट तो रहना ही पड़ेगा। इस जॉब में अलर्टनेस तो बहुत ज़रूरी है। अब आते हैं तीसरा इसमें एडवांटेज। तीसरा एडवांटेज भी इसमें क्या है, सैलरी है। तीसरा डिसएडवांटेज इसमें क्या है कि किसी भी एनवायरनमेंट में कोई भी एनवायरमेंटल कंडीशन है, आपको काम करना ही करना है। अब इसमें क्या हो सकता है, देखिए हर जगह का वेदर अलग-अलग होता है। अगर मान लीजिए आपके साउथ में कहीं पोस्टिंग है तो उसमें हो सकता है ज़्यादा गर्मी है, या फिर गुजरात में राजस्थान के आसपास में उसकी आपकी पोस्टिंग है तो उधर भी बहुत ज़्यादा गर्मी है। आप अभी घर पे हैं और रेस्ट कर रहे हैं, ड्यूटी के लिए कॉल आ गया है, अच्छा खासा मौसम हुआ है और जैसे ही आप घर से निकलने की कोशिश कर रहे हैं बहुत तेज़ बारिश हो गई है, लेकिन आप लेट नहीं हो सकते, आपको समय से पहुँचना है। आप उसके लिए कोई भी उपाय कर सकते हैं। किसी के पास कार है तो कार से जाइए, किसी के पास बाइक है तो बाइक से जाइए, अगर मान लीजिए नहीं है तो आपको पैदल ही जाना है, लेकिन आपको समय से पहुंचना है जिस समय आपको बुलाया गया है। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर का एडवांटेज। चलिए एडवांटेज को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। इसमें एडवांटेज क्या है, ALP की जो जॉब है वो इस पूरे जॉब का गोल्डन पीरियड है। मतलब जब तक आप Assistant loco pilot के समय में हैं, अब इस जॉब का गोल्डन एरा अगर कहा जाए तो वो ALP का है। उसके बाद से आपका कोई भी गोल्डन एरा नहीं है, डार्क एरा ही है। और सबसे जो इसमें डिसएडवांटेज में अगर मैं बात करूँ फोर्थ पॉइंट में, जब आप लोको पायलट गुड्स होते हैं, जो मेरा अनुभव रहा है, इस जॉब का डार्क एरा है। डार्क एरा मतलब क्या है कि इसमें शेड्यूल इतना हैवी है, इतना मतलब हेक्टिक है कि आप रेस्ट कर ही नहीं पाते हैं। और यही जो है आपके जो मतलब जीवन का, लाइफ का अगर कहा जाए, अगर आप मान लीजिए बहुत लेट में ज्वाइनिंग कर रहे हैं ALP की पोस्ट, तो बहुत अभी क्या है पहले लोगों की जॉब थोड़ा सा जल्दी लग जाती थी, लेकिन अभी क्या है कि जॉब आते आते वैकेंसी पूरा होते होते बहुत लेट में जॉब लग रही है। तो नियरली मैं मान के चलूँ सभी लोगों की जो एज है करीब करीब छब्बीस हो गया होगा, किसी का सत्ताईस हो गया होगा, कोई शुरुआत में इक्कीस बाईस में होगा तो वो तो बात अलग है, लेकिन ऑन एवरेज देखा जाए तो छब्बीस सत्ताईस साल के बाद, उससे बाद भी लोग ज्वाइन करते हैं। और लोको पायलट गुड्स बनते बनते आपकी एज हो सकता है थर्टी थ्री, थर्टी फोर के प्लस भी जा सकती है। और कई जगह हो सकता है मतलब वैकेंसी जल्दी आती है, प्रमोशन जल्दी होते हैं, तो वहाँ पे आप जल्दी बन सकते हैं। लेकिन जो लोको पायलट गुड्स का जो एरा है, मान के चलिए फोर्टी से फोर्टी टू के आसपास में आप इस पीरियड में रहते हैं, कैटेगरी आपकी एससी या फिर इस तरह से है, तो आप जल्दी प्रमोशन पा सकते हैं। लेकिन ऑन एवरेज में बात करूँ तो चालीस से बयालीस तक एज के आसपास आप लोको पायलट गुड्स तक बने रहते हैं। और आपका जो लाइफ का मतलब जो गोल्डन एरा है वो थर्टी से फोर्टी के बीच में ही है। इसमें ही आप जो भी चीज़ें करना चाहते हैं या फिर कहीं घूमना चाहते हैं या फिर एंजॉय करना चाहते हैं लाइफ को, इसी में कर सकते हैं। और इसमें इतना ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल है कि आप अपने बॉडी पे या फिर कहीं भी आप ध्यान नहीं दे पाएंगे और आपका ये टाइम कब बीत जाएगा, कब ख़त्म हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। और उसके बाद से आप पैसेंजर के लोको पायलट बनते हैं, उसमें आपका एक चीज़ कट जाता है, वो है ड्यूटी शेड्यूल। और ड्यूटी का जो शेड्यूल है वो फिक्स्ड शेड्यूल हो जाता है। और ये शेड्यूल जब जैसे ही आएगा आपके डिसएडवांटेज, बहुत सारे डिसएडवांटेज ख़त्म हो जाएंगे। तो जैसे ही ड्यूटी शेड्यूल आता है आपके डिसएडवांटेज ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन जब तक ये ड्यूटी शेड्यूल आता है आपके लाइफ का समझ जाइए सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट मैं कहूँ टाइम ही ख़त्म हो गया रहता है। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं डिसएडवांटेज के पॉइंट पे मैं ज़्यादा फोकस क्यों कर रहा हूँ। तो अगर किसी को आ, मतलब जेन्युइन चीज़ें जाननी है तो किसी भी अपने नज़दीकी रेलवे स्टेशन पे जा सकते हैं और आप मालगाड़ी में जो लोको पायलट या असिस्टेंट लोको पायलट हैं उनसे अपने इन सब चीज़ों के बारे में आप क्लैरिफाई कर सकते हैं। वो लोग ज़रूर इस पर मतलब जेन्युइन आपको सलाह ज़रूर देंगे। तो ये डिसएडवांटेज, और ये एकदम सच बात है, कोई भी बता सकता है। अब नेक्स्ट आते हैं फिर से अगले एडवांटेज की तरफ, फिफ्थ नंबर, फिर वही बात आती है सैलरी। सैलरी इसमें आप जितनी उम्मीद नहीं करते हैं उससे अच्छी सैलरी इसमें है। लेकिन अब इसके डिसएडवांटेज की तरफ आ जाते हैं। सिक्स नंबर पॉइंट इसका डिसएडवांटेज है, वो है कोई भी सोशल लाइफ आपका ना होना। अब ये मैं कह दिया हूँ कि कोई भी ना होना, तो ऐसा तो है नहीं, बिना सोशल लाइफ के तो आदमी रह नहीं सकता है। सोशल लाइफ तो रहता है लेकिन आप उसको एंजॉय नहीं कर पाते हैं। एंजॉय मतलब कहना क्या है कि कभी भी आप अपने घर में कोई फंक्शन, घर में तो चलो चलिए कोई फंक्शन है तो आपको छुट्टी मिल जाती है या फिर इस तरह की चीज़ें हैं, लेकिन अदर आपके मतलब रिलेशन में या फिर इस तरह का कोई भी फंक्शन है या फिर कुछ मतलब अर्जेंट में इस तरह का फंक्शन आ गया तो आपको छुट्टी लेना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इवन आप एबसेंट हो सकते हैं, लेकिन आपको छुट्टी लेना बहुत थोड़ा सा इसमें मुश्किल है। कई जगह पे ऐसा नहीं है, कई जगह में वर्किंग इन्वायरमेंट बहुत अच्छा है, वहाँ पे थोड़ी सी गाड़ियाँ कम हैं तो वहाँ पे चीज़ें, ये सब चीज़ें आसान हैं। लेकिन Indian Railway में ज़्यादातर जो स्टेशन है, लॉबियाँ हैं, वहाँ पे काम बहुत ज़्यादा है, तो इन सब चीज़ों के लिए टाइम बिल्कुल नहीं मिल पाता है। मुझसे भी बहुत से लोग जो लोको पायलट्स हैं या फिर और लोग हैं, वो इस तरह की बातें करते हैं कि बिल्कुल भी उन्हें टाइम नहीं मिल पाता है फैमिली को लेकर के या फिर जो और भी फंक्शंस हैं फैमिली में उसको अटेंड करने का। अगर उन्हें बहुत पहले से प्लान नहीं किया हुआ है तो वो मतलब छुट्टी उन्हें नहीं मिल पाता है। अगर आप फेस्टिवल में आप सोच रहे हैं छुट्टी मिल पाना, तो आपको एक फेस्टिवल हो सकता है सेलिब्रेट करने को मिल जाए, दूसरा ना मिले। कभी कभी कई कई लोगों को मैंने सुना है कि दो दो साल हो गए हैं वो दिवाली सेलिब्रेट नहीं कर पाए हैं, क्योंकि उस दिन भी ट्रेन चलनी ही चलनी है। मैं इसके मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि इस तरह का मतलब ड्यूटी शेड्यूल है तो कोई करना ही नहीं चाहता है। जाहिर सी बात है इसमें काम ऐसा है, ऐसा तो है नहीं किसी भी फेस्टिवल में ट्रेनें बंद हो जाएंगी। ट्रेन तो बंद नहीं रहेगी क्योंकि किसी न किसी को तो ट्रेन ड्राइव करना ही करना है। तो इसमें इस तरह के डिसएडवांटेज हैं और ये रनिंग का जॉब है तो आपको मतलब इतना ज़्यादा छुट्टी मिलेगी नहीं। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं है कि ऑफ टाइम पे मतलब ऐसा नहीं है कोई सीज़न नहीं चल रहा हो और बहुत से लोग छुट्टी नहीं ले रहे हो तो उसमें आप छुट्टी यूटिलाइज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है जितना आपको छुट्टियाँ मिलती है आप उतना ले ही नहीं सकते, आप ले सकते हैं, लेकिन बहुत उसमें थोड़ा सा मेंटेन करके चलना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि सारे लोग को छुट्टी दे दिया जाए और ट्रेन ही रुक जाए। नेक्स्ट और एक डिसएडवांटेज मैं बता दे रहा हूँ इसका, कोई फिक्स्ड ड्यूटी आवर ना होना। देखिए वैसे तो कहा जाए तो इसका ड्यूटी आवर फिक्स्ड है, लेकिन उसकी पॉसिबिलिटी बहुत रेयर केस में रहती है। बहुत ही ऐसे कम संभावनाएं हैं कि आठ घंटे का जो ड्यूटी शेड्यूल है उससे कम में आप ड्यूटी ऑफ कर रहे होंगे। इसका ड्यूटी आवर एकदम फिक्स नहीं है। आप किसी डेस्टिनेशन से लेकर के चलते हैं किसी जगह से और दूसरे डेस्टिनेशन के लिए आपको बुक किया गया है, तो कभी-कभी वो शेड्यूल nine hours, ten hours, eleven hours तक भी हो जाता है। ये कभी-कभी मैं नहीं कह रहा हूँ, संभवतः ऐसा हो ही जाता है। तो टेन आवर और इलेवन आवर्स के आसपास में अब सोचिए आप दस घंटे किसी भी एक चेयर पे बैठे हैं तो आप जाहिर सी बात है बैठ नहीं पाएंगे। तो इससे, इसके वजह से आपको मतलब कोई भी फिजिकल प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो ये इसके डिसएडवांटेज हैं। अब थोड़ा सा एडवांटेज सैलरी को लेकर के थोड़ा सा बात कर लेते हैं। सैलरी में देखिए, देखिए सैलरी में क्या है, उन्नीस सौ पे ग्रेड से स्टार्ट होता है, लेकिन किलोमीटर अलाउंस मिलने के बाद कई कई लोग हैं चार चार हज़ार किलोमीटर चल लेते हैं, छः छः हज़ार एक एक महीने में किलोमीटर चल लेते हैं। आपको सोचिए आप ट्रेन चला रहे हैं छः छः हज़ार किलोमीटर, आपकी बॉडी पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन इसकी वजह से आपको सैलरी मतलब उम्मीद से ज़्यादा मिलने लगती है, तो उम्मीद से ज़्यादा बढ़ जाती है। और इसी सैलरी कब बढ़ेगी, जब आप जितना ज़्यादा गाड़ियाँ चलाएंगे, और इसकी इसी कारण से सैलरी ज़्यादा मिलने के कारण लोग ज़्यादा ज़्यादा इसमें गाड़ियाँ चलाते हैं। कई कई जगह पे बहुत ज़्यादा मतलब ड्यूटी मतलब गाड़ियाँ चलती हैं वहाँ पे, लेकिन कई कई जगह पे गाड़ियाँ थोड़ा कम चलती हैं तो वहाँ पे इतना ज़्यादा किलोमीटर नहीं बनता है, तो वहाँ पे सैलरी उतनी ज़्यादा नहीं बनती है। इसके बाद से आप लोगों पायलट गुड्स हो जाते हैं तो उस समय आपका पे ग्रेड बयालीस सौ हो जाता है, और उस समय आपका किलोमीटर में आपका कुछ पैसे और ऐड हो जाते हैं पर किलोमीटर में, तो आपको और ज़्यादा सैलरी इसमें मिलने लगती है। तो सैलरी को लेकर के इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है, वो एकदम आप एकदम अच्छी सैलरी पाएंगे। तो ये इसके जो मेजर एडवांटेज और डिसएडवांटेज थे, इसीलिए मैंने वीडियो बनाया, क्योंकि बहुत से लोग इसमें डाउट पूछ रहे थे कि मतलब इनको Assistant Loco Pilot में आना है, कमेंट सेक्शन में पूछते रहते थे। तो सबसे ज़्यादा इसी पे मैंने टाइम दिया है इस video में कि एडवांटेज और डिसएडवांटेज आपको पहले पता होना चाहिए। दूसरा पॉइंट है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर के। तो ये सभी लोगों को पता है, बेसिक मैं जल्दी से बता दे रहा हूँ कि टेन प्लस I T I इसमें आपका बेसिक सबसे मिनिमम एजुकेशन क्राइटेरिया है। उसके अलावा आप डिप्लोमा भी कर, करें हो तो काम चल जाएगा, बीटेक भी करें हो तो भी आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। इसके साथ साथ ALP के साथ साथ आप Technician का भी पोस्ट निकल के आता है साथ में ही, तो Technician के लिए ओनली ओनली आईटीआई लोग एलिजिबल हैं। और Technician में एक और पोस्ट है सिग्नल एंड टेली कम्युनिकेशन, इसके लिए ट्वेल्थ के जो किए हुए हैं फिजिक्स और मैथ से, तो वो लोग इसमें एलिजिबल हैं। तो जनरली सभी लोग ट्वेल्थ फिजिक्स और मैथ से किए रहते हैं। तो एस एन टी जो पोस्ट है वो बहुत कम ही रहता है, उसके लिए तो सभी लोग एलिजिबल हैं जितने लोग फॉर्म भरते हैं। लेकिन और भी जितने भी Technician के इसमें पोस्ट हैं सिर्फ आईटीआई के लोग ही इसमें एलिजिबल हैं। बाकी ALP की पोस्ट के लिए टेन प्लस आईटीआई, डिप्लोमा और बीटेक एलिजिबल है। नेक्स्ट पॉइंट है नेक्स्ट वैकेंसी कब आएगी। सबसे सभी लोग यही सोच रहे होंगे कि इसके बारे में बात किया जाए तो नेक्स्ट वैकेंसी का कोई फिक्स्ड मंथ कोई नहीं बता सकता। मैं पिछले साल भर से देख रहा हूँ, सब लोग अपने वीडियो चैनलों में यही कहते हैं छः महीने बाद आ जाएगी, 2022 के मिड में आ जाएगा, 2022 के लास्ट में आ जाएगा। मैं 2022 के जनवरी से ही सुन रहा हूँ कि उसमें आ जाएगा, लेकिन अभी सोचिए 2022 कंप्लीट होने वाला है। अब लोगों के मुँह से सुनता हूँ कि मैं 2022 लास्ट या 2023 के जनवरी में आ जाएगा, कोई कहता है मार्च में आ जाएगा। तो ये मैं फिक्स्ड टाइमिंग नहीं बता पाऊँगा क्योंकि मुझे भी इसका कोई आइडिया नहीं है। लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि अब समझ जाइए काउंटडाउन स्टार्ट है, कभी भी वैकेंसी आ सकती है, चार महीने, पाँच महीने, छः महीने के अंदर में तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। अब कुछ लोग सोच रहे हैं जब वैकेंसी आ जाएगी तभी स्टार्ट करेंगे। देखिए वैकेंसी आने के बाद तो टाइम बहुत ज़्यादा रहता ही रहता है तैयारी करने, लेकिन जिन लोगों का बेसिक बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, जो लोग जनरली मैं कहूँ आईटीआई लोग किए रहते हैं, उनका थोड़ा सा स्ट्रांग नहीं रहता है, तो उनको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। तो क्यों ना वो अभी से थोड़ा थोड़ा स्टार्ट करें पढ़ाई करना। और मैं ये सीरीज जारी रखूँगा, कैसे इसकी तैयारी करनी है, बेसिक से कैसे करना है, ये सब चीज़ें मैं बताता रहूँगा। तो आप लोग जो लोग चैनल पर हैं वो लोग चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, और नीचे मैंने Telegram Group का लिंक भी दे दिया हुआ है, तो उससे आप जुड़ जाइएगा। क्योंकि मैं बहुत सी इन्फॉर्मेशन है जो मतलब वीडियो नहीं बना पाता हूँ, तो उसको मैं मैसेज के थ्रू या फिर स्टेटस के थ्रू Instagram पे भी, और वहाँ पर मैं आपको अपडेट करता रहता हूँ। तो आप उन दोनों जगहों पे आप चाहें तो जुड़ सकते हैं, Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। और इस video के डिसएडवांटेज को सुन के आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, क्योंकि मैं सबसे बड़ा एडवांटेज अगर मैं ये कहूँ आपकी लाइफ में यही है कि आपके पास एक जॉब होनी चाहिए। मैं भी ये जॉब कर रहा हूँ, इसके कितने भी डिसएडवांटेज हैं तो क्या हुआ, लेकिन आप समझ सकते हैं जॉब होना ही सबसे बड़ा एडवांटेज है। तो जॉब के लिए आपको करना ही करना है, आप तैयारी करते रहिए। इसके अलावा भी अगर आपके पास ऑप्शन है तो आप उसमें ज़रूर जाइए, उसमें भी जाने की सोचिए। लेकिन अगर कोई भी रास्ता नहीं है तो आपके पास ये जॉब तो आपको करना ही करना है। और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ दीजिएगा, मैं नेक्स्ट video में कोशिश करूँगा इसको कवर करने के लिए। Thank you, all the best.